Ayurveda Home Care, आपके घर का डॉक्टर, रखे आपके स्वास्थ्य का ख्याल। Ayurveda Home Care में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे गाजर की। लाल और मीठी गाजर को देखकर तुरंत हलवे की याद आ जाती है। निश्चित तौर पर गाजर से बनने वाला हलवा होता ही इतना लाजवाब है। गाजर न सिर्फ स्वाद में अच्छी होती है, बल्कि इसमें तंदुरुस्त रखने के लिए बहुत सारे खास गुण भी होते हैं। स्वास्थ्य विशेषज्ञों की माने तो गाजर स्वास्थ्य के लिए सर्वोत्तम आहार में से एक है। गाजर अनेक पौष्टिक गुणों से भरपूर है। इसमें विटामिन ए, सी, के और B eight, potassium, iron, copper और मैग्नीशियम जैसे और भी मिनरल्स और विटामिन्स निहित हैं। इसमें उच्च मात्रा में मौजूद फाइबर और बीटा कैरोटीन गाजर को स्वास्थ्य के लिए अत्यंत उपयोगी बनाता है। गाजर के सबसे उत्तम स्वास्थ्य गुणों में से एक है स्वस्थ दृष्टि। गाजर में विटामिन ए की उच्च मात्रा पाई जाती है, जिसका आंखों के स्वास्थ्य से सीधा एवं सकारात्मक संबंध है। इसके अलावा गाजर मोतियाबिंद के खिलाफ आंखों की रक्षा करने में भी सहायक है। गाजर के कैंसर विरोधी गुण इसके स्वास्थ्य लाभ की अन्य उपलब्धि है। गाजर उच्च मात्रा में निहित एंटीऑक्सीडेंट शक्तियों से भरपूर है, जो शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ावा दे, उसे बीमारियों से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। गाजर के रस का एक डेढ़ कप कुछ हफ्तों के लिए दैनिक रूप से पीने से कैंसर पर महत्वपूर्ण सकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। इसके अलावा गाजर का नियमित सेवन फेफड़ों, कोलोरेक्टल और प्रोस्टेट कैंसर के खतरे को कम करने में भी उपयोगी है। गाजर आपके ओरल हेल्थ के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसको चबाकर खाने से दांत की मैल एवं उसमें फंसे भोजन के कण दूर हो जाते हैं, जो आपके दांत और मसूड़ों को साफ रखने में मदद करते हैं। इसके अलावा कच्ची गाजर खाने से मुंह में बैक्टीरिया के विकास पर भी रोक लगाता है, जो कैविटी, मुंह से दुर्गंध जैसी ओरल हेल्थ की समस्याओं को दूर रखता है। एक शोध के अनुसार जो लोग रोजाना गाजर का सेवन करते हैं, उनमें दिल के दौरे से ग्रस्त होने की संभावना काफी हद तक कम हो जाती है। तो स्ट्रोक के होने के खतरे को कम करने के लिए कम से कम एक हफ्ते में पांच बार गाजर खाना शुरू कर दीजिए। गाजर आपकी त्वचा के निखार और स्वास्थ्य के लिए भी बहुत उपयोगी है। गाजर सूर्य की हानिकारक अल्ट्रावायलेट किरणों से त्वचा की रक्षा भी करती है। गाजर त्वचा को नम रखती है और मुहासे, पिगमेंटेशन, धब्बे और असमान स्किन टोन से त्वचा का बचाव करती है। इसके अलावा आप गाजर से चेहरे के लिए एक सरल और आसान सा मास्क भी बना सकते हैं। थोड़े से शहद में दो बड़े चम्मच कसे हुए गाजर को मिक्स करें और चेहरे और गर्दन के क्षेत्र पर लगाएं। मास्क के अच्छे तरह से सूखने पर इसे गर्म पानी से अच्छे से धो लें। आप पाएंगे कि त्वचा में एक नया निखार आ गया है।
गाजर से पाचन शक्ति भी स्ट्रांग होती है। गाजर का जूस पीने से शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ जाती है और गाजर में अधिक मात्रा में फाइबर पाया जाता है, जो शरीर की पाचन शक्ति को बढ़ाता है। नियमित रूप से गाजर का सेवन लीवर में जलन, सूजन और संक्रमण को कम करता है, जिससे हेपेटाइटिस, सिरोसिस और पित्त स्थिरता जैसी लिवर समस्याओं से लिवर को संरक्षण मिलता है। गाजर में भले ही अधिक चीनी मात्रा पाई जाती हो, लेकिन ये डायबिटीज के रोगियों के लिए एक स्वास्थ्य विकल्प है, क्योंकि गाजर में उपस्थित प्राकृतिक चीनी को शरीर द्वारा आसानी से ग्रहण किया जा सकता है। स्वस्थ जीवन के लिए मधुमेह से पीड़ित लोग रोजाना एक कप पके हुए गाजर के सूप का सेवन कर सकते हैं। गाजर की उम्र छुपाने और बुढ़ापे से लड़ उसे मात देने की कला की वजह से इसे शक्तिशाली एंटी एजिंग फूड भी कहा जा सकता है। तो यंग रहने या दिखने दोनों के लिए बस रोजाना गाजर के रस का एक गिलास जरूर पिएं। दोस्तों, गाजर खाने के कुछ नुकसान भी हो सकते हैं, चलिए वो भी आपको बताते हैं। संभवतः आपको गाजर से एलर्जी हो सकती है। अगर आप गाजर का सेवन सही मात्रा में करते हैं तो आपके पाचन स्वास्थ्य में सुधार आता है और अगर अधिक मात्रा में इसका उपयोग करते हैं तो गैस, दस्त, पेट दर्द आदि जैसी पाचन संबंधित प्रॉब्लम से गुजरना पड़ सकता है। यदि आप मधुमेह से ग्रस्त हैं तो गाजर का सेवन कच्चे रूप में ना करके उबाल कर करें। गाजर तो लगभग सभी को पसंद होती है और अक्सर लोग चाव से इसे खाते भी हैं। और अब तो आप इसके इतने सारे फायदे जान गए हैं ना, तो सही मात्रा में इसका सेवन करना ना भूलें। अगर आपको हमारे नुस्खे पसंद आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल अभी और उठाते रहिए पूरा लाभ। धन्यवाद।